जय श्री कृष्णा दोस्तों, B S Sharma Bhardwaj channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, आपको एक ऐसा उपाय बता रहे हैं, अगर इसे आप एकादशी के दिन कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। किसी भी तरह की मनोकामना हो, संतान प्राप्ति की हो, पुत्र प्राप्ति की हो, विवाह की हो, हर प्रकार की मनोकामना पूर्ति के लिए इस उपाय को आपको करना चाहिए। इस उपाय में आपको करना यह है कि जिस भी मनोकामना से कर रहे हैं, आपको जो है एक आंवला लेना है, उस आंवले को ऊपर का हिस्सा आधा काट करके इस प्रकार से बीच में गड्ढा कर लें जहां पर आप घी की बत्ती रख सकें। उसमें आपको घी की बत्ती रख लेनी है। तुलसी के पेड़ के पास जाना है, एक गिलास में या लोटे में जल रखना है और दो फूल डाल लौंग लेनी है। आप पूरब या उत्तर दिशा की तरफ मुख करके बैठ जाएं। दोनों लौंगों को हाथ में लेकर के आपको सात बार अपनी मनोकामना बोलनी है। मनोकामना बोल करके फिर आपको सात बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम ह्रीम क्लीम नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम ह्रीम क्लीम नमः, इस मंत्र को बोल करके उन्हें लोगों को तुलसी पर अर्पित कर दें और वो जल जो है तुलसी में चढ़ा देना है। उसके बाद आपको मनोकामना बोलते हुए उस आंवले के अंदर, आंवले के फल में जो आपने दीपक बना के रखा है, बत्ती रखी है, उसे तुलसी के नीचे जला देना है। उसके बाद तुलसी की तीन या सात परिक्रमा करनी है। अगर तुलसी के गमले की परिक्रमा नहीं कर पाते हैं तो अपने स्थान पर ही घूम जाएं। इस प्रकार से इस उपाय को करें तो निश्चित रूप से भगवत कृपा से आपकी मनोकामना पूरी होगी, आपके जीवन में आ रही सभी रुकावटें दूर होंगी। इस उपाय को जरूर करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।